आप देख रहे हैं अमरावती सेटिनियोज दोस्तों अमरावती यह शहर संतों का शहर माना जाता है और इसलिए यहां हर स्थान पर कोई न कोई धार्मिक कार्यक्रम होता ही रहता है नया साल शुरू होते ही सभी धार्मिक कार्यक्रमों की रेल चेल भी बढ़ जाती है दोस्तों अमरावती में स्थीत एकवीरा माता मंदिर के प्रांगन में संगित्मय रामायन का नौ दिन के पारायन का आयोजन किया गया है जिसमें मुख्य यजमान सीताराम बाबा है और श्री मंगला श्री जी की मुखारविन से यह संगित्मय रामायन का नौ दिन का पार चल रहा है जिसमें सभी भाविक भक्तगन आमंत्रित है इस कारेकरम का प्रारंब दो जनवरी से हुआ जो ग्यारा जनवरी को समापत होगा ऐसी जानकारी वहाँ के आयोजकों ने दी है चलो तो दोस्तों देखते हैं अमरावती सिटी न्यूज के प्रतिनी दिने ली हुई वहाँ के कुछ आयोजकों की प्रतिक्रिया जैसे कनक महिला मंडल, राजस्तानी मंडल, हितकरी मंडल, महेश्वरी मंडल बहुत सारे लोग यहां पे रोज आते हैं और देवी जी के मुखरमिन से सुस्री मंगराव स्री जी के मुखरमिन से यह आयोजन करिमत 10-12 सल से हो राय आमरावती में आप रहे, और हम लोग इसका आनंद लेते हैं और इसबार भी उनोंने आयोजन करने का कोरो ना खास कोरो ना भगाने के लिए हम तो भगवान के यह आम बादेवी के चर्णों में प्रार्थना करते हैं कि बस इसबार कोरो ना भग जाय करके ऋंो संपुलगा यह नवाम्परान का पणवर्ण किया है तो हम सब लोग बोत यहां पर आते हैं, सब बजे से आते हैं और श्हाम पास बजे तक यहां बढ़ते है रामायन जी सुनते हैं और इसम प्रसंट पुर्वक की आविजन प्रेमी है वो तो मंगला जी जी के रामायन के लिए बहुत रहा देखते हैं साल भर में अगर कब तारीक आएंगी कब ने और सबसे ज़्यादा बुजूर्ग लोग इनके साथ जुड़े हैं बुजूर्ग एने रहा देखते हैं कब देवी जी की रामायन होंगी अब कब हम सुनने जाएंगे और उनके रामायन में सही में बहुत ही अच्छे आवाज में सब में आइसा है सुनने को बढ़े लोग बारा बजे से बढ़े शाम के साथ बजे तक कोई बोर नी होता कोई उटने की कोशिश भी नहीं करता अनि सब सोचते है नौ दिन के बाद में लोग बोलते है आगला साल कब आएंगा और कब हम आपके मुझ से प्रामायन सुन सके होते रहते हैं कभी सुन्दरकांड कभी नवायन पारायन कभी कथा कभी भागवत सब कुछ अमरावती हैं कि सोच बीनी सकते हर जग पर धार्मिक कारेक्रोमों का मेला कमे लगे जाता है मेरा पूरा परिवार बाबाजी का भक्त है और मेरी शादी हुई students से तीसाल होगे मैं बाबाजी से जूड़ी हुई हूँ मेरी शादी उनके सानित्य में हुई है तो यह जो आयोजन है बहुत जब बाबाजी ने शरीर छोड़े तब से जो आयोजन शुरू हुआ है इसमें सारे ही परिवार सहभागी है और आगे भी ऐसी ही सेवा देते रहें यह सब हमेरी सब की इच्छा यही है कि सब लोग और भी जूड़े इसमें बस इतना मेरी इच्छा है बस यही मैं कहना चाहते हूँ